हेलो स्टूडेंट, मैं हूं निहाल यादव और स्वागत करता हूं सभी का GPL academy के इस यूट्यूब चैनल में। स्टूडेंट, आज की इस वीडियो हम लोग diploma 2nd semester में Applied Physics सेकेंड को शुरू करने वाले हैं। ये मेरे चैनल की फर्स्ट वीडियो होने वाली है Applied Physics सेकेंड की। तो बने रहिए मैं इस वीडियो को पूरे लास्ट तक। और जैसे मैंने MOSH पढ़ा रहा हूँ, BMC पढ़ा रहा हूँ, मैकेनिक्स पढ़ा रहा हूँ, सेम वैसे ही खतरनाक तरीके से आपको Applied Physics सेकेंड भी पढ़ाने वाला हूँ। तो चलिए स्टूडेंट, इस वीडियो को शुरू करते हैं। बट उससे पहले आप हमारा चैनल पहली बार आए हो, प्लीज़ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन पर क्लिक कीजिएगा, ताकि मैं जो वीडियो अपलोड करूँ आपको सबसे पहले उसकी नोटिफिकेशन मिल सके। चलिए स्टूडेंट, आज की इस वीडियो को हम लोग शुरू करते हैं। आज की इस वीडियो हम लोग पढ़ने वाले हैं Chapter 1। कौन सा चैप्टर पढ़ेंगे स्टूडेंट? आज हम इस वीडियो में पढ़ेंगे हम लोग Chapter 1, जिसका नाम क्या है स्टूडेंट? Chapter 1 पढ़ेंगे, जिसका नाम है हमारा तरंग, तरंग गति एवं उसका अनुप्रयोग, यानी wave motion and its application को पढ़ने वाले हैं। ये हमारा Chapter 1 है। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं, आगे बढ़ते हैं। स्टूडेंट, फर्स्ट चैप्टर मैंने बता दिया आपको क्या है, तरंग गति एवं अनुप्रयोग। तो इसका फर्स्ट हेडिंग क्या हमें पढ़ना है? फर्स्ट हेडिंग हमें पढ़ना है wave motion क्या होती है, यानी तरंग गति क्या होती है। तो बता दूं स्टूडेंट आपको तरंग गति किसे कहते हैं, तरंग गति क्या होती है। तरंग एक प्रकार का विक्षोभ होता है। क्या स्टूडेंट, तरंग एक प्रकार क्या होता है स्टूडेंट, एक विक्षोभ होता है जो बिना रूप बदले आगे बढ़ती जाती है। क्या होता है, बिना अपने रूप को बदले हुए क्या होती है, आगे बढ़ता रहता है। हम आपको बता दें स्टूडेंट, आप लोग जानते होंगे ये डायरेक्शन आप लोग जानते होंगे ऐसे होता है। ये होता है फर्स्ट चतुर्थांश, सेकेंड होता है, ये थर्ड होता है, ये फोर्थ होता है। ठीक है स्टूडेंट, तो तरंग जो होती है वो up down up down up down करते हुए चलती रहती है, जैसा कि डायग्राम में आपको दिखाया गया है। स्टूडेंट, अब पढ़ेंगे हम लोग टाइप्स ऑफ वेव, यानी कि तरंगों के प्रकार। क्या पढ़ेंगे स्टूडेंट, हम लोग तरंगों के प्रकार पढ़ेंगे। बता दूं दोस्त आपको, जो तरंगें होती हैं, जो वेव होते हैं, वो दो प्रकार के होते हैं। कितनी प्रकार के स्टूडेंट, तरंगें आपके दो प्रकार की होती हैं। एक होता आपका इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स और एक होता आपका मैकेनिकल वेव्स, यानी कि विद्युत चुंबकीय तरंगे और यांत्रिकी तरंगे, आपकी दो प्रकार की तरंगे होती हैं। सबसे पहले हम बता दें आपको स्टूडेंट, इस जो हमारे bteup का syllabus है, किसका syllabus है, bteup, यानी कि बोर्ड ऑफ टेक्निकल एजुकेशन, जो, जो हमारे syllabus Applied Physics सेकेंड की, तो इसमें मुझे केवल आपको यांत्रिकी तरंगे यानी कि मैकेनिकल वेव्स को पढ़ने हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स को नहीं पढ़ने हैं। ठीक है दोस्त, तो हम लोग पढ़ेंगे मैकेनिकल वेव्स क्या होती हैं, कि यांत्रिकी तरंगे किसे कहते हैं। बता दो दोस्त आपको यांत्रिकी तरंगे क्या होती हैं। क्या दोस्त, एक यांत्रिकी तरंगे क्या होती हैं, वे तरंगे जिनको आगे बढ़ने के लिए किसी माध्यम की आवश्यकता पड़ती है, या जब कोई तरंगे, जब कोई भी वेव्स ऐसे आगे बढ़ने के लिए किसी माध्यम की आवश्यकता होती है तो उसे क्या कहते हैं स्टूडेंट, उसे कहते हैं हम लोग मैकेनिकल वेव्स।
बता दूं स्टूडेंट, जो मैकेनिकल वेव्स होती हैं वह दो प्रकार की होती हैं। कौन कौन सी होती हैं? तो फर्स्ट होता है आपका अनुदैर्ध्य तरंगे। क्या होती है स्टूडेंट? फर्स्ट होता है आपका अनुदैर्ध्य तरंगे और दूसरा होता है आपका अनुप्रस्थ तरंगे। यानी कि फर्स्ट है आपका अनुप्रस्थ तरंगे और दूसरा आपका अनुदैर्ध्य तरंगे। अब हम लोग जानते हैं कि सर अनुप्रस्थ तरंगे क्या होती हैं। आप मुझे ज़रूर पूछोगे कि सर अनुप्रस्थ तरंगे किसे कहते हैं। तो स्टूडेंट बता दो आपको अनुप्रस्थ तरंगे किसे कहते हैं हम लोग। इन तरंगों में माध्यम के कण कण कंपन की दिशा, कंपन के कण की दिशा तरंग संचरण की दिशा के लंबवत होता है। क्या होता है स्टूडेंट? इस तरंगों में माध्यम के कणों के कंपन की दिशा तरंग संचरण की दिशा के लंबवत होती हैं। ये तरंगे ठोस, द्रव, तरल, तरलों पर उत्पन्न की जाती हैं। क्या होती है ये? सॉलिड और लिक्विड, सॉलिड और लिक्विड पे क्या होती है ये उत्पन्न की जाती है। सर समझते हैं कैसे होती है स्टूडेंट ये बता दूं दोस्त आपको, ये रहा आपका चतुर्थांश, मैंने आपको फर्स्ट पहले ही समझाया। जो तरंगे ऐसे चलती हैं ना, जो ऐसे तरंगे चलती हैं, आपको अलग तरीके से बताता हूँ, बड़ा करके जूम करके बताता हूँ। ऐसे रहा, ये रहा आपका तरंग, ये रहा आपका चतुर्थांश, ठीक है। ये फर्स्ट एंगल, ये फर्स्ट है और ये फोर्थ है, ठीक है। तो देखो जो तरंगे ऐसे चलती हैं, मैंने आपको अभी आपको बताया जो तरंगे हैं ऐसे चलती हैं। तो क्या होती है इसमें तरंगे ये लंबवत चलती है। जो कंपन करने की दिशा होती है इसकी क्या होती है, लंबवत होती है। यानी कि ये कंपन करने की दिशा है, ये कंपन कर रही हैं ऐसे ऐसे, तो इस पर क्या होंगी, ये लंबवत चलेंगी, ऐसे चलेंगी, ऐसे आपकी तरंगे चलती हैं। कैसे चलती हैं दोस्त? ऐसे आपकी तरंगे चलती हैं, ऐसे आपकी तरंगे चलती हैं, ठीक है, समझ रहे हो आप लोग। ऐसे आपकी तरंगे चलती हैं, लंबवत चलती हैं, इसके ऐसे तरंगे चलती हैं। आई होप आप लोग समझ गए होंगे कि ये मैंने क्या मैं बता रहा हूँ, ठीक है। आज डायग्राम में भी आप लोग देख सकते हो कि कैसे बताया गया है, ये डायग्राम आप लोग देख सकते हो, ऐसे आपकी तरंगे चलती हैं। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और आगे जानते हैं हम लोग अनुदैर्ध्य तरंगे किसे कहते हैं। तो अनुदैर्ध्य तरंगे किसे कहते हैं स्टूडेंट, बता दो आपको, जो अनुदैर्ध्य तरंगे होती हैं उसे क्या किसे कैसे कहते हैं अनुदैर्ध्य तरंगे। इन तरंगों में माध्यम के कणों के कंपन करने की दिशा तरंग संचय की दिशा में होती है। क्या होता है स्टूडेंट, इसमें जो तरंगे होती हैं जो माध्यम करते हैं उनकी क्या होती है, दिशा में होती हैं। ये तरंगे ठोस, ये जो तरंगे होती हैं वह ठोस, द्रव, गैस, क्या सॉलिड, लिक्विड, गैस में चल सकती हैं। ये तीनों स्टेट में क्या होती है, ये चलती हैं, ठीक है स्टूडेंट। अब जानते हैं हम लोग ध्वनि तरंगे किसे कहते हैं, यानी साउंड वेव्स किसे कहते हैं, साउंड वेव्स क्या होता है। ध्वनि तरंगे क्या होती हैं दोस्त, आपको मैं बता दूं ध्वनि तरंगे किसे कहते हैं। ध्वनि तरंगों की ध्वनि जो होती हैं वह तरंगों के रूप में चलती हैं। वस्तु में कंपन होने से ध्वनि उत्पन्न होती है। जब वस्तु कंपन करती है, एक वस्तु इधर से आ रही है, एक वस्तु इधर से लड़ रही है, जब वस्तु चलेगी बीच में कंपन हो गया, बीच में लड़ेंगी तो क्या होगी, धन धन धक धक की आवाज़ आएगी, कहीं लड़ेगी काफ़ी तेज़ आवाज़ आएगी, वहाँ से क्या होगी, साउंड उत्पन्न होगा। वही क्या होती हैं, वही तरंगें होती हैं स्टूडेंट। और आप लोग सुने होंगे दोस्त कि जब गाड़ी चलती है बहुत आवाज़ करती हैं, तो वो भी एक तरंगे के रूप में चलती हैं, वो भी आवाज़ करती हैं, ठीक है।
कैसे होती है वो? उससे क्या होता है, जब चल, जब गाड़ी चलती है उससे धुआं निकलता है, वो क्या प्रदूषण करती है, प्रदूषण फैलाती है। कौन सी प्रदूषण? वायु प्रदूषण। धुआं जब आवाज़ करेगी तो मैं जो सायरन होती है जो आवाज़ करती है वो क्या होगा, उससे हमारी ध्वनि प्रदूषण होती है। ठीक है, समझ गए होगे आप लोग। ध्वनि, जो ध्वनि तरंगें होती है वह एक अनुदैर्ध्य यांत्रिकी तरंगें होती हैं। जो तर, जो ध्वनि होती है दोस्त वह क्या होती है, एक अनुदैर्ध्य यांत्रिकी तरंगें होती हैं। आगे बढ़ते हैं, हम लोग जानते हैं प्रकाश तरंगें क्या होती हैं, यानी कि लाइट वेव्स किसे कहते हैं। लाइट वेव क्या होता है दोस्त, बता दूं आपको, लाइट वेव्स किसे कहते हैं हम लोग। प्रकाश तरंगे, प्रकाश तरंगे विद्युत चुंबकीय तरंगे होती हैं। जो प्रकाश तरंगे होती हैं वह एक विद्युत चुंबकीय तरंगे होती हैं। इनके लिए माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है। इसमें क्या होता है, इसमें माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है। ये निर्वात में भी चल सकती हैं तथा माध्यम में भी चलती हैं। ये निर्वात और माध्यम दोनों में चलती हैं। जो लाइट वेव्स होती है दोस्त वह क्या होती है, ये एक विद्युत चुंबकीय तरंगे होती हैं जो इसमें माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है इसमें, और ये निर्वात में भी चल सकती है और माध्यम में भी चल सकती हैं। ये ये अनुप्रस्थ तरंगे के रूप में आगे बढ़ती रहती हैं। ये क्या होती हैं, ये अनुप्रस्थ तरंगों के रूप में आगे बढ़ती रहती हैं। अब जानते हैं हम लोग एम्पलीट्यूड यानी कि आयाम किसे कहते हैं। स्टूडेंट आयाम क्या होता है, आई होप आप लोग इसे नाइन टेन इलेवन में पढ़कर आए होंगे। आयाम किसे कहते हैं, तो माध्यम कण का साम्य, माध्यम कण का साम्य स्थिति में अधिक विस्थापन आयाम कहलाता है। क्या? माध्यम कण का साम्य स्थिति में अधिक विस्थापन क्या कहलाता है, आयाम कहलाता है। आयाम को हम लोग ए से रिप्रेजेंट करते हैं। किससे रिप्रेजेंट करते हैं, ए से रिप्रेजेंट करते हैं। और आयाम का मात्रा जो होता है, यूनिट होता है, वह होता है मीटर। क्या होता है स्टूडेंट, वह होता है मीटर। अब बता दूं स्टूडेंट, अगर आप मेरे कोर्स से जुड़ना चाहते हो, अप्लाइड मैंने जो सेकेंड सेमेस्टर है मैंने उसकी फुल कोर्स लॉन्च कर दिया है। अगर आप मेरे कोर्स से जुड़ना चाहते हो तो आप मुझसे कंटेक्ट कर सकते हो nine three six nine one eight three five zero seven पर, जहां से अपने कोर्स को ले सकते हो और अच्छी तरह से इसकी पढ़ाई कर सकते हो। अभी लास्ट में बताऊँगा आपको मेरे इस कोर्स में क्या क्या मिलने वाले हैं। आगे हम लोग बढ़ते हैं, जानते हैं आवृत्ति किसे कहते हैं। स्टूडेंट आवृत्ति क्या होती है आपको बता दूं, आवृत्ति किसे कहते हैं, माध्यम के कण द्वारा एक सेकेंड में पूरे किए गए कंपनों की संख्या को एफिशिएंसी इक्वेंसी कहते हैं, यानी कि आवृत्ति कहते हैं। यानी कि माध्यम के कण एक सेकेंड में पूरे किए गए कंपनों की संख्या क्या होती है, आवृत्ति कहलाती है। आवृत्ति को या तो एन से प्रदर्शित करते हैं या एफ से प्रदर्शित करते हैं। इसकी एसआई जो यूनिट होती है स्टूडेंट वो होती है प्रति सेकेंड या हर्ट्ज होती है। आई होप आप लोग आवृत्ति की को जो यूनिट है वो जान गए हो, आवृत्ति किसे कहते हैं ये भी जान गए हो। पढ़ते हैं हम लोग टाइम पीरियड यानी कि आवर्तकाल किसे कहते हैं। बता दो दोस्त आपको आवर्तकाल क्या होता है। आवर्तकाल किसे कहते हैं, कंपन के कण, क्या कंपन के कण द्वारा एक कंपन पूर्ण करने में, यानी कंपन के कण द्वारा एक कंपन को पूर्ण करने में जितनी टाइम लगती है, जितना समय लगता है, वह कहलाता है हमारे टाइम पीरियड। क्या कहलाता है, वो टाइम पीरियड कहलाता है, यानी कि कहलाता है वो हमारी आवर्तकाल। आवर्तकाल का, आवर्तकाल को हम लोग टी से रिप्रेजेंट करते हैं और जो एसआई मात्रक होती है वह होता है हमारा सेकेंड। सॉरी स्टूडेंट, आवर्तकाल को हम टाउ से ऐसे रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं, बता दूं स्टूडेंट जो आवर्तकाल काल होता है वह आवृत्ति का अपोजिट होता है, यानी कि आवर्तकाल इक्वल होता है हमारा वन अपन आवृत्ति, यानी कि वन अपन इसे एन लिख सकते हैं। आई होप समझ गए। जानते हैं हम लोग वेव लेंथ क्या होती है, तरंग दैर्ध्य क्या होती है। एक आवर्तकाल में क्या, एक आवर्तकाल में तरंग द्वारा चली गई वेव लेंथ कहलाता है। चली गई जो दूरी होती है, जो डिस्टेंस होती है, वेव लेंथ कहलाती है। एक आवर्तकाल में तरंग द्वारा चली गई दूरी वेवलेंथ कहलाती है। इसे हम लोग लेमडा से रिप्रेजेंट करते हैं। किससे? लेमडा से रिप्रेजेंट करते हैं। किससे करते हैं दोस्त? लेमडा से हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं। और इसकी मात्रा क्या होती है हमारी? एसआई जो मात्रा होती है वो होता है मीटर, ठीक है। तरंग गति क्या होती है भाई? यार दोस्त तरंग गति क्या होती है? ऐसे छोटे छोटे बस इसमें बता दूं स्टूडेंट, जो मैं आपको पढ़ा रहा हूँ इस सिलेबस में, इस चैप्टर में बस छोटे छोटे चीज़ें दी गई हैं, इसलिए मैं आपको थोड़े थोड़े शब्दों में समझा दे रहा हूँ। आई होप आप लोग इसे इंटर में पढ़कर आए होंगे। स्टूडेंट अब बढ़ेंगे हम लोग, तरंग गति क्या होती है? एक सेकेंड में तरंग द्वारा चली गई दूरी तरंग गति कहलाती है। एक सेकेंड में चली गई, एक सेकेंड में चली गई, एक सेकेंड में तरंग द्वारा चली गई दूरी क्या कहती है? तरंग गति कहलाती है। भी से रिप्रेजेंट करते हैं, मीटर पर सेकेंड इसका क्या होता है? यूनिट होता है। भी इक्वल होता है स्टूडेंट लेमडा अपान टी। क्या होता है? लेमडा अपान टी। आप लोग देख सकते हो यहाँ से मैंने इसे डेरिवेशन किया हूँ और मैं यहाँ से निकाला हूँ, तो आप लोग इसे देख सकते हो, ऐसे निकाल सकते हो, ठीक है। ये रिलेशन आपको पूछा जाता है, कभी कभी पूछ लिया जाता है। जानते हुए फेज क्या होती है, कला क्या होता है, फिर हम जानेंगे कलांतर क्या होता है, फिर हम जानेंगे क्या तरंगों के अध्यापक का सिद्धांत जानेंगे। इतनी चीज़ें हम लोग इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं, ठीक है। चलो जानते हैं कि कला क्या होती है, फेज किसे कहते हैं। स्टूडेंट फेज क्या होता है, फेज किसे हम लोग कहते हैं? कंपन करते हुए कण की वह राशि जिससे कण के विस्थापन तथा दिशा का ज्ञान होता है उसे फेज कहते हैं। यानी कंपन करते हुए कण की क्या, कंपन करते हुए करते हुए कण की वह राशि जिससे कण के विस्थापन तथा दिशा का ज्ञान होता है उसे कहते हैं हम लोग फेज। क्या कहते हैं दोस्त? फेज कहते हैं। ये डायग्राम आप लोग देख सकते हो। कलांतर क्या होता है स्टूडेंट, बता दो आपको कलांतर किसे कहते हैं, और आपको पदांतर तो पढ़े ही होंगे इंटर में, ये दोनों दिया गया, कलांतर और पदांतर, ठीक है। कलांतर क्या होता है स्टूडेंट, दो तरंगों के बीच जितने का कोण का अंतर होता है, दो तरंगों के बीच जितने कोण का अंतर होता है उसे कहते हैं हम लोग कलांतर। जो कलांतर और पदांतर में रिलेशन होता है स्टूडेंट, ये आपका पूछा जाता है कलांतर और पदांतर में रिलेशन क्या होता है। तो बता दो दोस्त आपको जो कलांतर होता है, जो आपका कलांतर होता है ना, ये कलांतर होता है two pi upon lambda into पदांतर। क्या होता है? Two pi upon lambda into पदांतर, ठीक है।
अब हम लोग पढ़ने वाले हैं student principle of superposition of waves, यानी तरंगों के अध्यारोपण का सिद्धांत। जानते हैं हम लोग तरंगों के अध्यारोपण का सिद्धांत क्या होता है। किसी भी माध्यम में, क्या दोस्त क्या बताया मैंने, किसी भी माध्यम में, क्या किसी भी माध्यम में दो अथवा दो से अधिक तरंगों के एक साथ, क्या तरंगों के एक साथ एक ही दिशा में तथा एक दूसरे की गति को बिना प्रभावित किए हुए संचरित होती हैं, इस घटना को क्या कहते हैं, सुपरपोजिशन ऑफ वेव्स कहते हैं। ध्यान से समझिएगा आप लोग, किसे कहते हैं हम लोग super principle of super superposition of waves क्या होती है स्टूडेंट, ध्यान से सुनिएगा। किसी भी माध्यम में, क्या किसी भी माध्यम में दो अथवा दो से अधिक तरंगों के एक साथ एक ही दिशा में तथा एक दूसरे की गति को बिना प्रभावित किए हुए संचरित होती हैं। क्या होती हैं दोस्त, संचरित होती हैं। तो इस घटना को क्या कहते हैं, सुपरपोजिशन ऑफ वेव्स कहते हैं। आई होप आप लोग यहाँ तक समझ गए। आगे बढ़ते हैं, आगे आने हम लोग आवर्त गति क्या होती है, आवर्त गति क्या होती है और आगे आने हम लोग दोलन गति या कंपन गति किसे कहते हैं। सबसे पहले हम जानते हैं आवर्त गति क्या होती है, पीरियोडिक मॉडल क्या मेथड क्या होती हैं। तो इसमें हम जानते हैं आवर्त गति किसे कहते हैं स्टूडेंट। आवर्त गति क्या होती है, एक ऐसा मोशन, एक ऐसी गति जो अपने आप को बार बार दोहराता रहता है। क्या होती है, एक ऐसी गति जो अपने, जो एक ऐसा मोशन, एक ऐसी गति जो अपने आप को क्या करती है, बार बार दोहराती रहती है, उसे क्या कहते हैं हम लोग, उसे कहते हैं हम लोग आवर्त गति। आवर्त गति किसमें होती है, घड़ी में होती है, आप जो देखते हो। और सरल लोलक, घड़ी कैसे होती है, ऐसे है घड़ी, ठीक है, ये कैसे चलती है, एंटी क्लॉकवाइज ऐसे चलती है। तो ये क्या कहते हैं, अपने आप को बार बार दोहराती रहती है, उसे कहते हैं हम लोग आवर्त गति। जो जो घड़ी चलती है वह एक आवर्त गति के रूप में चलती है। दोलन या कंपन गति किसे कहते हैं स्टूडेंट, दोलन या कंपन गति क्या होती है, ध्यान से समझिएगा। ऐसी आवर्त गति जो किसी माध्यम स्थिति के और इधर उधर होती है। क्या एक ऐसी एक ऐसी आवर्त गति जो किसी माध्य जो किसी माध्य स्थिति के स्थिति के और इधर उधर होती है, उसे क्या कहते हैं हम लोग, उसे कहते हैं हम लोग दोलन गति या कंपन गति। इसी कुछ नोट पॉइंट समझते हैं। हर दोलन या हर दोलन या कंपन गति आवर्त गति होती है, परंतु लेकिन हर आवर्त गति दोलन गति नहीं होती है, हर आवर्त गति दोलन गति नहीं होती है। आगे बढ़ते हैं, आगे हम लोग जानेंगे सरल आवर्त गति किसे कहते हैं, सिंपल हार्मोनिक मोशन किसे कहते हैं, यानी H S S H M किसे कहते हैं। एस एच एम किसे कहते हैं दोस्त, बता दूं आपको एस एच एम क्या होती है। यदि कोई कण इस प्रकार गति करेगी, यदि कोई कण इस प्रकार गति करेगी, उस कण की गति एक माध्यम एक माध्य स्थिति के इधर उधर हो, सरल रेखा में हो, ठीक है। एक कण पर एक कण पर एक त्वरण कार्य करता है जो माध्य जो माध्य स्थिति से कण के विस्थापन के अनुक्रमानुपाती होता है तथा नेक्स्ट तथा उस कण तथा उस त्वरण की दिशा में सदैव माध्य स्थिति में स्थिति की ओर होता है, तो उस गति को क्या कहते हैं? सरल आवर्त गति कहते हैं। सरल आवर्त गति तथा विस्थापन का समीकरण, ये स्टूडेंट आगे हम पढ़ेंगे, इसके कुछ विस्थापन के समीकरण हैं, ठीक है। आगे सरल आवर्त गति में गति से संबंधित कुछ हम और चीज़ जानेंगे, ठीक है। तो आगे हम जानते हैं, अब हमने कोर्स के बारे में बता दो स्टूडेंट, मैंने जो कोर्स लॉन्च किया हो किया हूँ जिसका नाम मैं स्टूडेंट बता दो आपको, बैच का नाम मैंने रखा है तांडव बैच। बैच का नाम क्या है दोस्त? बैच का नाम आपका तांडव। क्या है दोस्त? तांडव बैच है। इस बैच में अगर आप जुड़ना चाहते हो तो बता दो स्टूडेंट, इस बैच में आपको क्या क्या मैं देने वाला हूँ। आप लोग जानने के लिए उत्सुक हो गए कि सर आप इस बैच में मुझे क्या कह दोगे। बैच में आपको हैंड रिटन फुल नोट्स मिलेगा, लास्ट फाइव इयर्स का आपको पेपर का सोल्यूशन मिलेगा, गेस पेपर मैं देने वाला हूँ, मॉडल पेपर दूंगा, आल बुक की मैं पीडीएफ देने वाला हूँ, बुक टेक्निकल सब्जेक्ट हो या नॉन टेक्निकल हो, और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं हर एक सब्जेक्ट का देने वाला हूँ। आगे बता दूँ स्टूडेंट, अभी इतने बाकी नहीं है, आगे बहुत चीज़ें हैं, आगे आपके लाइव क्लासेस मिलेंगे दोस्त, गोल्ड की पीडीएफ, सॉल्ट पेपर, इतनी सभी चीज़ें स्टडी मटेरियल आपको मिलने वाली है। आपको ये मिलेगी कैसे स्टूडेंट? आपको अगर ये लेना है तो आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हो nine three six nine one eight three five zero seven के व्हाट्सएप नंबर पर कॉन्टैक्ट करो, यानी कि ये नंबर आपके सामने शो हो रहा है, इस नंबर पर कॉन्टैक्ट करो, आपको ये नोट्स की पीडीएफ आपको दे दी जाएगी। आई होप हमारा ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर पहली बार आए होगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। स्टूडेंट मिलते हैं नई वीडियो में नई टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, टेक केयर।